इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं। दिन आठ मैं घोचना करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारन और अलोकिक हूँ। मैं घोचना करता हूँ मैं अपने जीवन के लिए प्रत्याशित सपने को पारित करने के लिए आया हूँ। यह लोगों, निराशाओं और प्रतिकूलताओं से नहीं रुपता। मेरे पास हर समस्या का समाधान है। इस्वर के लिखिश शब्द में सही लोग और सही विराम मेरे रास्ते में हैं। मैं अपने दिव्य भाग को पूरा करता हूँ। यह मेरी घोचना है। आमेन। 8 अगस्थ 2021 दिव्य स्वास्त की स्विकारोती। एशु मसी मेरा प्रभू परमेश्वर और उद्धार करता है। जब वह मरा तो मैं मर गया। जब वह दफनाया गया तो मुझे उसके साथ दफनाया गया। अब जब वह जी उठा है तो मैं उसके साथ जी उठा हूँ। के लिए प्रतिरोधी है। मैं विधिवत रुप से ईश्वर का संथ ईश्वर के जीवन और उनकी धार्मित्ता के प्रकृति के साथ ठैरा गया हूँ। आमेन। मैं जैसा कहूंगा मुझे एशु के नाम पर वही मिलेगा। मैं मजबूत हूँ एशु के नाम पर मैं स्वस्त हूँ एशु के नाम पर मैं धन्य हूँ एशु के नाम पर मैं शक्ति शाली हूँ एशु के नाम पर मैं अभिशिक्त हूँ एशु के नाम पर मैं आजाद हूँ एशु के नाम पर मैं इश्वर को प्रिय हूँ एशु के न मैं इश्वर और मानोजाती का कृपा पात्र हूं एश्व के नाम पर मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं ना कि जो मैं देखता हूं एश्व के नाम पर मैं एक अनमोल बीज हूं एश्व के नाम पर मुझे अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है मेरे प्रभु के दरबार में मैं ताड के पेड की तरह पनपता हूं मैं हर मौसम में प्रचुर मात्रा में फल उत्पन करता हूं मैं पौधों के रस से भरा हुआ हूं और बुढ़ापे में भी प्रभु में हरा हूं मैं ताजा और सम्रद होंगा मेरा पत्ता कभी नही मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एशु के नाम पर करता हूं संपन्न हो जाता हूं एशु के नाम में चीजें हमेशा मेरे लिए काम कर रही हैं मैं मसी एशु में हर आध्यात्मिक आश्रवात स्विकार करता हूं एशु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूं मैं आत्म मेरी आत्मा और मेरा अंतरमन एक भौतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतरमन को आग्या देती है मेरा अंतरमन सुनता है पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पालन करता है इश्वर का अविनासित जीवन मेरे जीवन में स्पष्ट और व्य से बात करता हूं मसी के मनभाव की तरह परिपूर्ड हो जा और मैं तुम्हें इश्वर के सब्द द्वारा सनरेखित करने की आज्या देता हूं मैं अपने कांडरा अर्था स्नायू और स्नसों के लिए जीवन बोलता हूं। मैं अपने मान स्पेशियों और स्नायू बंदन को ताकत बोलता हूं। मैं अपने दिल से बड़े जीवन शक्ति की बात कहता हूं। मैं सामान्य वेंटिलेशन, अर्थात, वायू संचार और छुड़काव अनपात बनाये रखने के लिए अपने फेफ़डों और उतकों से बात करता हूं। मैं अपनी किड्नी को परिपूर्णता बोलता हूं। मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है। मेरी हड़ी, जोड और उपास्थी, संरेखित, मजबूत और द्रड है। मेरी उंगलियां उतकुष्ट रूप से कारी करती है। मेरी आखे स्पष्ट रूप से देखती है और पूरी तरह से देखती है। और मेरे कान इस्टितम काम करते हैं। मेरी तच्वात, मेरी तवचा एक नए जन्मे बच्चे और ईश्वर की सुन्दर्ता के समान, चिक्नी और स्वस्त है। मेरे बाल कोश कड़े हो गय है। मैं अपने बालों को अपने जगह में रहने की आग्या देता हूं। और जहां विकास की आवशक्ता होती है, मैं अपने कोश में रुद्धी जारी करता हूं। मेरे दात, मसूडे, जवा, बंध और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ, मजबूत और परिपूर्ण है। मेरे सभी हार्मोन और निउरोकेमिकल ट्रांस्मेटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जसमे हैं। और अपने कारियों को सामान्य रुप से निश्पादित कर रहा है। मेरा पाचन तंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने अब सोशित करने और आत्मसात करने में सक्षम हैं। और चया पचय अब शिष्ट उत्पाद नेमित रुप से उत्सर्जित होते हैं। मेरी प्रजन प्रनाली प्रयाप्त मात्रा और गतिसिल्ता शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रही है। मेरी प्रजनन प्रणाली समय पर अंडे की कोशिका का उत्पादन कर रही है। जन्म तक घ्रून की रक्षा और पोशन करती है। मेरे शरीर का हर एक अंग, हर एक कोशिका ठीक उसी तरह कार्य करता है। जिस तरह से ईश्व ने इसे कार्य करने के लिए रुपांकित किया है। एशु के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरुपता को रोखता हूँ, हालेलुया, आमेन, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पिता ईश्वर मुझे प्यार करता है, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ, पुत्र ईश्वर मुझे प्यार करता है, म